नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 8 जून और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 8 जून के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा और दोस्तों जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले डेज देख लेते हैं। 1 जून को मनाया था वर्ल्ड मिल्क डे और 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस यानी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया था। और देखिए आज है 8 जून और 8 जून को मनाया जाता है विश्व महासागर दिवस यानी वर्ल्ड ओशियन डे मनाया जाता है। और विश्व महासागर दिवस प्रतिवर्ष 8 जून को मनाया जाता है और वर्ष 2008 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा आधिकारिक मान्यता दी जाने के बाद यह दिवस मनाया जाता है। और पहला विश्व महासागर दिवस कब मनाया गया था? तो ये 8 जून 2009 को मनाया गया था, ठीक है। और 2021 यानी अभी इसकी थीम क्या रखी गई है? The ocean life and livelihoods. और 2020 की थीम क्या थी? Innovation for a sustainable ocean. दोस्तों हमारी पृथ्वी पर मुख्यतः 5 महासागर है, वो कौन-कौन से हैं? तो एक तो पैसिफिक ओशियन हो गया जो कि सबसे बड़ा महासागर है यानी प्रशांत महासागर। फिर उसके बाद हिंद महासागर यानी इंडियन ओशियन हो गया, ठीक है। और फिर उसके बाद अटलांटिक महासागर, इसमें एक नॉर्थ अटलांटिक महासागर और एक साउथ अटलांटिक महासागर हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद एक साउदर्न, अ, ओशियन है जिसको हम बोलेंगे क्या? दक्षिणी ध्रुव महासागर। और एक नॉर्दर्न ओशियन है जिसको हम क्या बोलेंगे? उत्तरी ध्रुव महासागर, और इसको आर्कटिक ओशियन भी कहा जाता है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के करंट अफेयर। तो पहला क्वेश्चन था हमारा, बिल्डिंग परमिशन के लिए पौधा लगाने की शर्त अनिवार्य करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है हमारा प्यारा मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर क्या हो गया था? Option number A. Next question था हमारा, मंत्री श्री सकलेचा यानी ओम प्रकाश सकलेचा ने किस जिले में लगभग 100 टेक्सटाइल उद्योग यानी वस्त्र उद्योग लगाने की घोषणा की है? तो ये नीमच डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और मंत्री सकलेचा, ओम प्रकाश सकलेचा के पास कौन सा विभाग है? तो ये एमएसएमई मंत्री भी है और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग भी किसके पास है? ओम प्रकाश सकलेचा के पास है। अच्छा, हमारे जो केंद्रीय एमएसएमई मंत्री कौन है? तो नितिन गडकरी है। और नितिन गडकरी जी के पास कौन-कौन से विभाग है? एक तो सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री है और परिवहन एवं सड़क मंत्री भी है कौन? नितिन गडकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, विश्व पर्यावरण दिवस पर पर्यटन विभाग द्वारा वेबिनार का आयोजन किस विषय पर किया गया? तो ये किया गया रीजनरेटिव टूरिज्म पर, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क बनाए जाने की घोषणा की है? तो ये किस जिले में की है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में की है, ठीक है, तो याद रखिएगा। और देखिए इंदौर में गडकरी ने कहा है कि र-, सस्ते वेंटिलेटर बनाने पर भी काम किया जाए और इनके द्वारा इंदौर को मुंबई दिल्ली हाईवे से भी जोड़ने की बात कही गई है, ठीक है। और यहाँ पर एथेनॉल पेट्रोल पंप भी जल्द खोले जाएंगे इंदौर में। इस।
इंदौर में ही ऑक्सीजन, दवाइयाँ, कंसंट्रेटर और मेडिकल उपकरणों का बैंक बनाने की भी बात कही गई है। और थोड़ी देर पहले बताया था कि गडकरी जी के पास कौन-कौन से विभाग है, तो ये केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री भी है और एमएसएमई मंत्री भी है, यानी सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री भी है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश की किस एकेडमी के द्वारा दारा शिकोह भारतीय साझा संस्कृति के वाहक विषय पर ऑनलाइन वेबिनार का आयोजन किया गया? तो ये किस एकेडमी के द्वारा किया गया? तो ये किया गया मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी। अच्छा, बात करें हम यहाँ पर मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी की, तो इसका गठन कब किया गया था? 1976 में, यानी 1976 में इसका गठन किया गया था, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। तो चलिए सबसे पहले मध्य प्रदेश की एकेडमी के नाम और उनके मुख्यालय कहाँ पर है और इनकी स्थापना कब हुई थी ये देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए मध्य प्रदेश भोजपुर एकेडमी, इसका मुख्यालय है भोपाल में और इसकी स्थापना हुई थी 2013 में। और इसके बाद आता है मध्य प्रदेश पंजाबी एकेडमी, इसका मुख्यालय भी भोपाल है। तो देखिए ज़्यादातर आपको जो मुख्यालय है ना वो भोपाल में ही मिलेंगे। इसमें जो कालिदास एकेडमी है इसका मुख्यालय आपको उज्जैन में मिलेगा। बाकी जितनी जितनी भी एकेडमी है उसके मुख्यालय आपको कहाँ पर मिलेंगे? हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा। और कालिदास एकेडमी इसका मुख्यालय है उज्जैन में। और मध्य प्रदेश एकेडमी लोक कला परिषद, इसकी स्थापना हुई थी 1980 में। तत्व एवं अभिलेखाकार संग्रहालय, इसकी स्थापना 1956 में हुई थी, जब मध्य प्रदेश की भी स्थापना हुई थी। भारत भवन, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1982 में। और बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश तुलसी एकेडमी की, तो इसकी स्थापना 1987 में हुई थी। और मध्य प्रदेश संस्कृत एकेडमी, इसकी स्थापना 1985 में हुई थी, ठीक है। और अल्लामा इकबाल अदबी एकेडमी, इसकी स्थापना भी 1984 में हुई थी। और मध्य प्रदेश सीधी एकेडमी की स्थापना 1983 में हुई थी, ठीक है। फिर इसके बाद उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत एकेडमी, इसकी स्थापना 1979 में हुई थी। कालिदास एकेडमी की स्थापना 1977 में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? उज्जैन में है। और मध्य प्रदेश हिंदू उर्दू एकेडमी की स्थापना कब हुई थी? 1976 में हुई थी। और मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ एकेडमी की स्थापना कब हुई थी? 1969 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? भोपाल में। मध्य प्रदेश साहित्य परिषद की स्थापना 1954 में हुई थी। इसका मुख्यालय भी कहाँ पर है? भोपाल में है। और मध्य प्रदेश कला परिषद, इसकी स्थापना हुई थी 1952 में और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? भोपाल में है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी द्वारा दारा शिकोह भारतीय साझा संस्कृति के वाहक विषय पर 8 जून 2021, ठीक है, 8 जून 2021 को ऑनलाइन वेबिनार आयोजित किया जा रहा है। और निदेशक डॉक्टर नुसरत मेहदी ने बताया कि संस्कृति, पर्यटन और अध्यात्म मंत्री सुश्री उषा ठाकुर वेबिनार का शुभारंभ करेंगी, ठीक है। और उर्दू अकेडमी द्वारा भारतीय संस्कृति में उर्दू साहित्य में योगदान करने वाले व्यक्तियों के जीवन और कार्यों पर प्रकाश डालने के लिए सिलसिला अंतर्गत वेबिनार श्रृंखला आयोजित की जा रही है। और कार्यक्रम में मुख्य अतिथि कौन होंगे? डॉक्टर नरेश रहेंगे और अध्यक्षता श्री तकी आबेदी करेंगे, ठीक है। आईआईटी इंदौर ने राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान यानी national institute of disaster management मतलब एनआईडीएम न्यू दिल्ली के सहयोग से किस क्षेत्र पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की शुरुआत की गई है? तो ये की गई जलवायु परिवर्तन पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, जलवायु परिवर्तन। अच्छा, बात करें हम यहाँ पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान यानी national institute of disaster management की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी, यानी 1995 में इसकी स्थापना हुई थी। और देखिए इसका जो मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये न्यू दिल्ली में है। और इसके अभी जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? ये रहते हैं होम मिनिस्टर रहते हैं, यानी अमित शाह इसके प्रेसिडेंट है। और जो डायरेक्टर है वो कौन है? मेजर जनरल मनोज कुमार इसके डायरेक्टर है, ठीक है। बात करें यहाँ पर हम आईआईटी इंदौर की यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की, तो इसके चेयरमैन कौन है? इसके चेयरमैन है दीपक पाठक। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2009 में हुई थी। और देखिए देश का एकमात्र शहर जहां पर आईआईएम और आईआईटी दोनों है वो कौन सा है? इंदौर है। तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी इंदौर और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान यानी national institute of disaster management new Delhi के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की शुरुआत हुई है। और सम्मेलन में शिक्षाविदों, वैज्ञानिकों, इंजीनियरों, शोधकर्ताओं, पेशेवरों, चिकित्सकों और सलाहकारों द्वारा जल संसाधन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन के बारे में अपने नवीनतम निष्कर्षों को प्रस्तुत करने और चर्चा करने के लिए अकादमिक मंच है। और सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन का भी पता लगाने की कोशिश की जाएगी। और कार्यक्रम के विशेष अतिथि संयुक्त राज्य और कार्यक्रम के विशेष अतिथि संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के, के सहायक निदेशक डॉक्टर राल्फ चामी ने कल्याण और आर्थिक प्रणाली के लिए प्रकृति का मूल्य विषय पर व्याख्यान दिया। सम्मेलन में 110 से अधिक शोध पत्र प्राप्त हुए थे। इसमें से पचासी का चयन पांच तकनीकी सत्रों में प्रस्तुतिकरण के लिए किया गया है और प्रत्येक तकनीकी सत्र में सर्वश्रेष्ठ रिसर्च पेपर को पुरस्कार दिया जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा आईआईटी इंदौर ने national institute of disaster management new Delhi के सहयोग से किस क्षेत्र पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है जलवायु परिवर्तन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्था की ओर से मिस्टर मिस अर्थ प्रतियोगिता में किस जिले की कुशाग्र सतनाकर सीनियर कैटेगरी में फर्स्ट रनर अप रही? तो ये किस जिले की है? ये भोपाल डिस्ट्रिक्ट की, हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, भोपाल। तो देखिए स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्था की ओर से मिस्टर मिस अर्थ प्रतियोगिता आयोजित हुई और यह प्रतियोगिता पहला राउंड पिक्चर विथ नेचर, दूसरा राउंड टैलेंट हंट और तीसरा round round green carpet finale था। और प्रतियोगिता में भोपाल की कुशाग्र सतनाकर सीनियर कैटेगरी में फर्स्ट रनर अप रही और इस प्रतियोगिता में भोपाल की रश्मि गोलिया और दिल्ली की विभापुरी और नॉटिंघम यूके से डॉक्टर आबिद निसार जूरी मेंबर रही है। ठीक है, तो याद रखिएगा स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्था की ओर से मिस्टर मिस अर्थ प्रतियोगिता में किस जिले की कुशाग्र सतनागर सीनियर कैटेगरी में फर्स्ट रनअप रही, तो ये भोपाल डिस्ट्रिक्ट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Dada Saheb Phalke international award film foundation की ओर से कोरोना वॉरियर अवार्ड 2021 किसे दिया गया है? ये दिया गया है डिम्पल नवानी को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Dimple Nawani. और यह देखिए भोपाल की एक्ट्रेस डिम्पल नवानी, तो इनको मिला है Dada Saheb Phalke international award film federation की ओर से कोरोना वॉरियर अवार्ड 2021। और ये मध्य प्रदेश की किस डिस्ट्रिक्ट की है? तो ये है मध्य प्रदेश के भोपाल डिस्ट्रिक्ट की। ठीक है, तो याद रखिएगा। और बात करिए यहाँ पर दादा साहेब फाल्के अवार्ड की, तो इसकी शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर से हुई थी, मतलब 1969 से हुई थी। और देखिए ये किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। भोपाल शहर की रहने वाली एक्ट्रेस डिम्पल नवानी को Dada Saheb Phalke international award film foundation की ओर से कोरोना वॉरियर अवार्ड 2021 दिया गया है और यह अवार्ड डिम्पल को सामाजिक कार्य के चलते दिया गया है। और इसके साथ ही उन्हें human rights social justice commission की ओर से गोल्ड मेडल भी दिया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा human rights social justice commission की ओर से इनको गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया है। और 24 साल की उम्र में उन्हें सोशल वर्क के लिए हाल ही में अन्य कई अवार्ड दिए गए हैं। याद रखिएगा Dada Saheb Phalke international award film foundation की ओर से कोरोना वॉरियर अवार्ड 2021 किसे दिया गया है? तो ये डिम्पल नवानी को दिया गया है। मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल शहर से है। देखिए कल का क्वेश्चन था हमारा, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित खेल पुरस्कार कौन सा है? तो कौन सा है? एकलव्य पुरस्कार है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, एकलव्य पुरस्कार। और देखिए ये मध्य प्रदेश सरकार दिया जाता है, इसमें कितनी राशि दी जाती है? तो ये दी जाती है पचास हजार रुपये। ठीक है, और 19 वर्ष से कम आयु के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को ये पुरस्कार दिया जाता है जो कि मध्य प्रदेश निवासी है। और मध्य प्रदेश में खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? तो वो है विक्रम अवार्ड। ठीक है, और जो विक्रम अवार्ड में 1 लाख रुपए की राशि दी जाती है और ये 19 वर्ष से अधिक आयु के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को दिया जाता है। ठीक है, विश्वामित्र पुरस्कार की बात करें तो ये भी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है और विश्वामित्र पुरस्कार कोच को दिया जाता है। ठीक है, और देखिए आज के लिए आपका क्वेश्चन है ये MPPSC 2019 में पूछा जा चुका है। वर्ष 2015 में इंदौर में आयोजित तीसरे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्मा संगोष्ठी के विशिष्ट अतिथि कौन थे? तो ये आपको बताना है। ठीक है, और देखिए ये है हमारा Telegram Channel और ये है Instagram Channel. अगर आपको हमारे वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो।
और दोस्तों इसके लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.